हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस नई क्लास में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि HSSC द्वारा CET के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाएंगे, उसी बेस पे जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं हमने पिछली वीडियो में भी कवर करवाए और इस नई वीडियो में भी हम आपके लिए कवर करवाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरस्वती शुगर मिल हरियाणा के किस ज़िले में स्थित है? इसका आंसर है सी, यमुना नगर में। एक क्वेश्चन और बनता है कि सरस्वती नदी किस राज्य में, किस ज़िले में प्रवेश करती है, हरियाणा के किस ज़िले में प्रवेश करती है? तो उसका आंसर है यमुनानगर। जो सरस्वती नदी है यह यमुनानगर के आदि बद्री में प्रवेश करती है। एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा में निम्नलिखित में से किस ज़िले में एमोनिया प्लांट स्थापित है? इसका आंसर है ए, जिला पानीपत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा की कौन सी नहर दिल्ली में ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई है? गुड़गांवा नहर। कौन सी? गुड़गांवा नहर। इसका आंसर है C. Next question, Hatheli Kund barrage परियोजना हरियाणा के किस ज़िले से संबंधित है? इसमें थोड़ा सा वर्ड की मिस्टेक हो गई है, ये हथेली नहीं है, हथनी कुंड बैराज है, यानी हिंदी में कहते हैं हथनी कुंड बांध या फिर हथनी कुंड बैराज। ये थोड़े से इसमें हथेली लिखी हुई है, इसमें वर्ड में थोड़ा सा मिस्टेक है और इसका आंसर है यमुनानगर। हथनी कुंड जो बांध है इसे ताज़ा वाला बांध भी कहते हैं और यह यमुनानगर के यमुना नदी में, जो यमुना नदी बह रही है यमुनानगर में कर, उस पर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुरुग्राम के अतिरिक्त किस ज़िले में गुड़गांवा नहर द्वारा सिंचाई की जाती है? इसका आंसर है डी, फरीदाबाद। हरियाणा सरकार द्वारा स्वतंत्र सेनानियों को सम्मानित करने का निर्णय किस वर्ष लिया गया था? इसका आंसर है बी, वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में रैपिड मेट्रो की शुरुआत सर्वप्रथम किस शहर में हुई? इसका आंसर है डी, गुड़गांव। हरियाणा ने शराबबंदी कानून कब लागू किया? इसका आंसर है ए, एक जुलाई उन्नीस सौ छियानवे में लागू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा में निम्नलिखित में से किस स्थान पर ताप बिजली घर स्थित है? इसका आंसर है बी, फरीदाबाद। हरियाणा राज्य में प्रत्येक गांव में बिजली पहुंचाने के कार्य कब पूर्ण किया गया? इसका आंसर है बी, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तर को। कब? उन्नीस सौ सत्तर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिलियार नामक पर्यटक स्थल हरियाणा के किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है सी, जिला रोहतक।
ऑफिस नामक पर्यटक स्थल हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर है सी, उचाना में। हरियाणा के कैथल नगर में प्रताप गेट के निकट निम्नलिखित में से कौन सा गुरुद्वारा स्थित है? इसका आंसर है ए, गुरुद्वारा नीम साहिब। कहाँ पर है? कैथल नगर में है। गुरुद्वारा मांझी साहिब हरियाणा के किस नहर नगर में स्थित है? तो इसका आंसर है डी, कैथल। इससे संबंधित भी क्वेश्चन पिछली बार एचएससी द्वारा पूछे गए थे कि कौन से मतलब त्यौहार है या फिर कौन से जो मज़ार है, इस प्रकार क्वेश्चन आते हैं और CET सिलेबस में बाकायदा आप देख सकते हैं वहाँ पर दिए गए हैं। हरियाणा में किस स्थान को नवग्रह कुंडों के इसलिए स्थित होने के कारण छोटी काशी भी कहा जाता है? इसका आंसर है डी, कैथल को। हरियाणा में किस स्थान को नवग्रह कुंडों के स्थित होने के कारण छोटी काशी भी कहा जाता है? किसे कहा जाता है? कैथल को। छोटी काशी किसे कहा जाता है? कैथल को। कुरुक्षेत्र में थानेसर सिटी स्टेशन के समीप निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है? इसका आंसर है बी, ब्रह्म सरोवर। कौन सा? ब्रह्म सरोवर। ये जो थानेसर है ये कुरुक्षेत्र में है। हरियाणा में कैथल के कुछ दूरी पर किस महापुरुष की समाधि स्थित है जिस पर प्रत्येक वर्ष दशहरे के एक दिन पहले भारी मेला लगता है? इसका आंसर है सी, बाबा लदाना की। पंचवटी नामक तीर्थ स्थल कहाँ पर स्थित है? बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन जरूर बनेगा। पलवल में। कहाँ पर है? पलवल में। राजघाट गुरुद्वारा हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर है सी, कुरुक्षेत्र में। कुरुक्षेत्र जिले में वह कौन सा धार्मिक स्थल है जहाँ पर बाबा लक्ष्मण गिरी महाराज द्वारा जीवित समाधि ली गई थी? इसका आंसर है बी, वाल्मीकि आश्रम। जिला कुरुक्षेत्र में किस स्थान पर श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था? इसका आंसर है बी, ज्योतिषर सरोवर पर। कहाँ पर? ज्योतिश्वर सरोवर। जिला पलवल के होडल क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा धार्मिक स्थल स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका आंसर है डी, सती का स्थान।
निम्नलिखित में से कौन सा तीर्थ स्थल हरियाणा के जिला कुरुक्षेत्र में स्थित नहीं है? इसका आंसर है सी, डोसी तीर्थ स्थल। कौन सा? डोसी। भक्ति काल से संबंधित गौड़ीय मठ नामक धार्मिक स्थल हरियाणा के किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है सी, कुरुक्षेत्र जिले में। कहाँ पर? कुरुक्षेत्र जिले में। ताजेवाला हेडवर्क्स नामक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल हरियाणा के किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है डी, गोरी पर, पर्यटक स्थल। कहाँ, कौन सा? गोरिया पर्यटक स्थल। हरियाणा में चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? इसका आंसर है बी, सिरसा। कहाँ पर? सिरसा। हरियाणा में पंजाबी भाषा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पंजाबी भाषा को किस स्थान पर रखा गया? इसका आंसर है डी। कौन सा? डी, द्वितीय स्थान पर रखा गया। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय हरियाणा के किस नगर में स्थित है? इसका आंसर है ए, रोहतक। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय प्रदेश के किस नगर में स्थित है? इसका आंसर है सी, हिसार में। कहाँ पर? हिसार में। प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? इसका आंसर है सी, नूंह। कहाँ पर? नूंह। हरियाणा के किस जिले की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? इसका आंसर है डी, गुरुग्राम। हरियाणा में निम्नलिखित में से किस स्थान पर नवोदय विश्वविद्यालय स्थित है? ओड़ा, तितरस, देवराला। इसका आंसर डी, इन तीनों जगह पर ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन कवि हरियाणा से संबंधित नहीं है? इसका आंसर है बी, नरोत्तम दास। बाकी सब तीनों हरियाणा के प्राचीन कवि हैं, जैसे कि महात्मा हरिदास, बनारसी दास और वीरभान। ये तीनों ही हरियाणा के सबसे महत्वपूर्ण कवि हैं। हरियाणा में कांग्रेस की स्वर्ण जयंती कब मनाई जाती है? इसका आंसर बी है अट्ठाईस दिसंबर 1935 को। गांधी जी पलवल में कब गिरफ्तार हुए थे? बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के तो इसमें ये पूछ लिया जाएगा कि गांधी जी कहाँ से गिरफ्तार हुए थे, कि ये भी पूछ लिया जाता है कि गांधी किस डेट को, तारीख को गिरफ्तार किए गए थे। तो जो आंसर बनता है बहुत ही अच्छा आंसर बनता है और हंड्रेड परसेंट आने की संभावना होती है, क्योंकि गांधी जी से संबंधित हर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर है गांधी जी आठ अप्रैल 1919 को रोलट जो रोलट एक्ट आया था उसको उसके बेस पर यहाँ गुड़गांव और मतलब पलवल के नज़दीक पलवल में आए थे, उसका मतलब विरोध में आए थे। तो ये है जब यहाँ आए थे पलवल में तो यहाँ से ये गिरफ्तार कर लिए गए थे। किस दिन गिरफ्तार कर लिए गए थे? 8 अप्रैल 1919 को रोलट एक्ट के तहत। हरियाणा के किस नगर में इब्राहिम लोदी का मकबरा स्थित है? इसका आंसर है डी, पानीपत में। पानीपत में इब्राहिम लोदी को और बाबर के बीच प्रसिद्ध युद्ध हुआ। किन के बीच हुआ? पानीपत में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच प्रसिद्ध युद्ध हुआ। कब हुआ? जिसमें इब्राहिम लोदी पराजित होकर मारा गया। तो ये है जो पानीपत का प्रथम युद्ध है और जो हुआ था 1526 को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। बाबर का ये इंडिया में पहला युद्ध था और जिसे जिसमें इब्राहिम लोदी की पराजय हुई और बाबर विजय हुआ। और जो एक मुगल जो मिडिवल इंडिया में जो एक पीरियड हुआ इस युग का, तो ये युग आया था 1526 में। दिल्ली सल्तनत का जो युग आया था वो आया था 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध के समय। पानीपत के समीप वह कौन स्थान है जहाँ पर सन 1761 ईस्वी में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था, ये 1761 में हुआ और इब्राहिम लोदी सॉरी इसमें मराठों और एक उनके बीच हुआ था। ये जो हुआ था ये समीप था आ, काला अम्ब के समीप। कहाँ था? काला अम्ब के समीप। कब हुआ था? पानीपत का डेट भी आ जाती है कि जो पहला युद्ध हुआ था वो हुआ था 1526, फिर 1556 हेमू और अकबर के बीच, और जो तीसरा युद्ध था वो 1761 को हुआ था पानीपत का। ये तीन युद्ध हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन हरियाणा के बनते हैं CET परीक्षा के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सलारगंज गेट हरियाणा के किस नगर में स्थित है? तो इसका आंसर है सी, पानीपत में। मुगल कालीन मटिया किला हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर है सी, पलवल में। फरीदाबाद जिले में किस स्थान पर 300 वर्ष पुरानी एक सराय स्थित है? इसका आंसर डी, गांव सराय ख्वाजा। गोकर्ण नामक तालाब किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है बी, रोहतक में। श्री कृष्ण संग्रहालय हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? तो ये है कुरुक्षेत्र में। इसका आंसर है सी। नाहर सिंह का किला हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर है बी, बल्लभगढ़ में।
हरियाणा के जींद नगर को जीतकर गजपत सिंह द्वारा एक विशाल किले का निर्माण करवाया गया था। इसका निर्माण कराया गया था सत्रह सौ पिछहत्तर में। इसका आंसर है बी। गोहाना नामक ऐतिहासिक कस्बा हरियाणा के किस जिले में स्थित है? इसका आंसर है सी, जिला सोनीपत में। कौन सा में आता है? जिला सोनीपत में। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष 2016 में हरियाणा का जिला बना? यानी हाँ, बाईसवां जिला बना। थोड़ा सा इसमें मिस्टेक होगी वर्ड की, तो इसका आंसर है चरखी दादरी। ये हरियाणा का लास्ट 2016 में बना था और ये बाईसवां जिला है हरियाणा का। हरियाणा के बहादुरगढ़ नामक ऐतिहासिक कस्बे का प्राचीन नाम क्या था? इसका आंसर सी है सरफाबाद। क्या था? सरफाबाद। आदि बद्री नामक पौराणिक गांव किस जिले में स्थित है? तो यह है जिला यमुनानगर में। कहाँ पर? यमुनानगर में। और इसमें आदि जो आदि बद्री नामक जो गांव है, इस गांव में सरस्वती नदी बहकर आती है। जो हरियाणा के क्वेश्चन बनता है कि हरियाणा में सरस्वती नदी का सर्वप्रथम कहाँ से आगमन होता है? तो सरस्वती नदी सबसे पहले जो प्रवेश करती है हरियाणा के यमुनानगर के आदि बद्री से प्रवेश करती है। लास्ट एंड क्वेश्चन है ये, महाभारत कालीन प्राचीन गांव आमीन हरियाणा के किस जिले में स्थित है? बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। जिला करनाल में। जिला कहाँ पर? करनाल में। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, और किसी भी क्वेश्चन संबंधित आपका जो क्वेश्चन है आप पूछने चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, हम उस क्वेश्चन का आंसर देने के प्रयत्न करेंगे। Thank you so much.